सो गाइस, ये 2023 है और उसके आज दूसरे दिन है, तो आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर वीडियो शुरू करने से पहले ही। एंड गाइस, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा आज के डेट पे यानी कि 2023 चालू हो गया और 2023 में हम कॉस्मेटिक का बिजनेस कैसे चालू करेंगे, कैसे ग्रो करेंगे। बहुत सारे जो हमारे भाई या बहन हैं जो नए नए इस फील्ड में आना चाहते हैं, तो आप लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल होने वाला है, ठीक है। क्योंकि गाइस देखो, आज के डेट में ना बिजनेस ओपन करके उसको ग्रो करना उतना आसान नहीं है जितना कि आप सोच रहे हो, ठीक है। मैं ये बिजनेस से पिछले 10 साल से जुड़ा हुआ हूँ और 10 साल में मैंने काफ़ी सारे एक्सपीरियंसेस गेन किए। खास करके पिछले 2 साल में जो मेरा बिजनेस का एक्सपीरियंस रहा वो टोटली मतलब बदल चुका है। अगर आप हाथ का इस साइड देखते हो या हाथ का इस साइड हो गया, ठीक है। तो मैं ऐसी बातें क्यों बता रहा हूँ, तो शुरुआत में ही आपको बताना चाहूँगा, आज के डेट पे अगर आप एक कॉस्मेटिक का बिजनेस ओपन करते हो ना, तो बिजनेस ओपन करते ही आपको सबसे पहले जो चैलेंजेस मिलेगा वो होगा कॉम्पिटिशन। तो कंपटीशन आज के डेट में इतना तगड़ा है, मैं आपको क्या ही बताऊं, ठीक है। सबसे पहले तो आप जहां पे शॉप ओपन कर रहे हो तो वहां पे आपको पुराने जो शॉपकीपर है, जैसे कि मैं एक पुराना शॉपकीपर हूं या आपके एरिया में जहां पे आप शॉप ओपन कर रहे हो वहां पे कुछ पुराने शॉपकीपर होंगे, तो उनसे आपको कॉम्पीट करना है, तभी जाके आपका बिजनेस ग्रोथ होगा, ठीक है। और रही बात, अभी बात करता हूँ दूसरे पॉइंट की, जो है गाइस सबसे ज़्यादा अभी आजकल के मेरे जैसे शॉपकीपर भी इससे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुका है, वो है ऑनलाइन का बिजनेस। यानी कि गाइस आज के डेट पे अगर आप कॉस्मेटिक का बिजनेस ओपन करना चाहते हो, उसके अलावा भी दूसरे बिजनेस भी अगर आप करने का सोच रहे हो, तो आपको ऑनलाइन से ना इतना ज़्यादा तगड़ा कॉम्पिटिशन मिलने वाला है, आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि कितना तगड़ा कॉम्पिटिशन है। तो इसलिए मैं ये बातें आपको बता रहा हूँ। तो ऐसे हालत में हम क्या बिजनेस ओपन ही ना करें, तो ये बात नहीं है। बिजनेस जरूर आप ओपन कीजिए, शॉप खोलिए, दूसरा दूसरा जो भी business ideas है वो आप ट्राई कीजिए, बट कॉस्मेटिक का बिजनेस अगर आप शुरू करना चाह रहे हो ना, तो मैं कुछ बातें आप लोगों को आज बता के जाऊंगा जो आपका लाइफ टाइम काम पे आएगा। तो गाइस सबसे पहला पॉइंट, अगर आप आज के डेट पे शॉप ओपन करने का सोच रहे हो तो आप एक बार ठान लेना कि अगर आपका शॉप रेंट पे कहीं पे ले रहे हो तो आपके लिए अलग पॉइंट होगा, और अगर आपका शॉप खुद का है तो आपके लिए अलग पॉइंट होगा। क्योंकि गाइस देखो, अगर आपका शॉप खुद का कहीं पे बनी बनाई है तो आप उसको तो रिप्लेस नहीं कर सकते हो, बट अगर आपका शॉप का लोकेशन पहले से ही गलत जगह पे है तो गाइस मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ कॉस्मेटिक बिजनेस खास करके उस जगह पे चलने का चांसेस काफ़ी कम रहेगा। क्योंकि गाइस कॉस्मेटिक बिजनेस चलने का जो मेन रीजन होता है ना, एक तो होता है आपका शॉप का लोकेशन। अगर आपका शॉप का लोकेशन सही तरीके से आप चूज नहीं कर पाए तो आपका बिजनेस लाइफ टाइम ग्रो नहीं होगा, ठीक है। ये मैं लिख के बता रहा हूँ, कहीं पे भी जाके चेक कर लेना। क्योंकि गाइस अगर आपका शॉप का लोकेशन खराब रहेगा, आपने कहीं ऐसे जगह पे शॉप ओपन कर दी है जहां पे लड़कियों या जो भी फीमेल लोग हैं उसका आना जाना है ही नहीं, तो उस जगह पे आपका शॉप बिल्कुल नहीं चलेगा, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप शॉप रेंट पे ले रहे हो तो आप एक काम करना, घर से नज़दीक अगर आपको मिल रहे तो, तो बढ़िया है, अगर आपको ना मिले तो आप दूर जाके शॉप रेंट पे ले लेना, इससे कोई दिक्कत नहीं है। बट घर के पास होगा ये सोच के आप शॉप मत लेना, फिर बेड़ा गर्क, ठीक है। इसके लिए चाहे आपका घर से 10 किलोमीटर दूर भी हो, वहां पे आप शॉप ले लेना रेंट पे, बट लोकेशन बहुत बढ़िया तरीके से चूज करना शुरुआत में, ठीक है। ये गया सबसे पहला पॉइंट। अभी दूसरा पॉइंट आते हैं सोर्सिंग। आप अगर नया बिजनेस कर रहे हो ना तो आपको सामान जो है कहाँ से लेना है, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं सामान कहाँ से लेंगे, कहाँ से मिलेगा। तो देखिएगा इसके लिए मैंने मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस बना के रखे हैं, आप चाहे तो जाके वो पुराने वीडियोस चेक करते हो। तो मैं ये मतलब ओल्ड टॉपिक दोबारा रिपीट नहीं करूंगा, पुराना वीडियोस बना के रखा हुआ है वो देख लो। और अभी मैं मोटी मोटे बात आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो अगर आप नया शॉप ओपन कर रहे हो तो सबसे पहले आप आपके नियरेस्ट जो मार्केट है वहीं पर जाके विजिट करना। विजिट करके जो जो शॉप आपको अच्छा लगे, ठीक है, आप वहाँ से ही सामान शुरुआत में लाना। और ये बात हमेशा ध्यान रखना कि जो आपका पैसा है वो पूरा पैसा इन्वेस्ट नहीं करना है, थोड़ा बहुत पैसा बचा के रखना है, ताकि जब भी आपका शॉप आगे ग्रोथ होता जाएगा उसमें थोड़ा थोड़ा करके आप इन्वेस्ट करते रहेंगे, ठीक है। तो ये बेसिक पॉइंट है। उसके अलावा अगर आपके पास बजट ही कम है, मान के चलो बहुत सारे लोग जो है सिर्फ तीस चालीस पचास हज़ार रुपये से बिजनेस स्टार्ट करने का सोच रहे हैं, तो मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ आप तो शॉप खोलो ही मत, आप शॉप खोलो ही मत। अगर आपके अंदर वो मतलब शर्म लिहाज थोड़ा सा कम है, ठीक है, आप काम करने से नहीं शर्माते हो, काम आपके लिए मेन प्रायोरिटी है, तो मैं आपको बताऊंगा कि आप फेरी करो, मतलब सामान लेके घर घर घूमो, साइकिल बाइक जो भी आपके पास वाहन है उससे आप बिजनेस करो। इससे क्या फ़ायदा होगा, आपको शॉप का झंझट नहीं रहेगा, फर्नीचर बनाने का झंझट नहीं रहेगा। आज के डेट पे अगर आप एक छोटा सा शॉप का भी फर्नीचर बनाने जाओगे ना, आपको साठ सत्तर अस्सी हज़ार एक लाख रुपए यूं ही चला जाएगा। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, बजट अगर आपका पचास हज़ार के नीचे है तो आप फेरी वाला जो बिजनेस है उसको टारगेट करो, या तो फिर कोई भी जो आपका मार्केट है, गली है, मोहल्ला, जो मार्केट में छोटा छोटा मार्केट बैठता है, उस जगह पे मतलब आपका कोई स्थायी कोई शॉप का बिजनेस नहीं होगा, जगह जगह जहाँ पे आप दुकान लगाएंगे, ठीक है। और उसके लिए क्या क्या सामान लेना होगा उसके लिए ये वीडियो आप देख लेना, यहाँ पे मैंने बता के रखे किस तरीके का प्रोडक्ट आपको शुरुआत में लाना है। एंड गाइज अभी बात करते हैं कि मान के चलो आपको कहीं पे जाना भी नहीं है, आप फेरी भी नहीं करना चाहते हो, बट आपके पास पैसा भी कम है, इस हालत पे आप क्या करेंगे? तो आपके लिए सही एक तगड़ा सॉल्यूशन है जो मैंने वीडियो के शुरुआत में बताया था कि ऑनलाइन वाला कंपटीशन। तो गाइज देखो, जहां पे कंपटीशन मिल रहा है ना, उसी को आप अपना इनकम का जरिया बना सकते हो, क्योंकि आज के डेट पे अगर आप फ्लिपकार्ट को सोच रहे हो बंद कर दोगे, फ्लिपकार्ट बंद हो जाएगा या अमेजॉन बंद हो जाएगा तो हमारा बिजनेस बहुत तरक्की करेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है, बहम में मत रहो। मैं सीधा सीधा आपको बता रहा हूँ, वो हमारे कॉम्पिटिटर है, ठीक है। अगर बाजू वाला दुकानदार आपका कॉम्पिटिटर है तो फ्लिपकार्ट अमेजॉन जो भी ऑनलाइन सोशल प्लेटफॉर्म पे माल बिक रहा है तो वो भी हमारा कॉम्पिटिटर है। अगर कॉम्पिटिटर को बीट करना है तो कॉम्पिटिटर कौन है, उस पर बहुत सारे सेलर ऑलरेडी है, वो आपके कॉम्पिटिटर है। फ्लिपकार्ट तो खुद प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग करके नहीं बेचते, वहाँ पे कुछ सेलर है, तो आप भी जो भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है उसका सेलर बन जाओ। और खास करके अगर आप नया बिजनेस स्टार्ट करने का सोच रहे हो, ये बढ़िया कॉन्सेप्ट है, क्योंकि जनरेशन जो है, जो अभी जो जुग है ना, वो अपडेटेड हो गया है और आजकल के सारे लोग मॉडर्निटी जो जमाना है उसके तरफ रुख करते हैं। तो आप भी थोड़ा सा मॉडर्न बन जाओ, पैसा जो है वो सही जगह पे इन्वेस्ट करो, ठीक है। जिसके लिए मैं मोटी मोटी बात बताऊंगा कि आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर कैसे सामान बेचना है। देखो, अगर आपको डिटेल्स में जानना है तो आप बहुत सारे यूट्यूब में पहले से ही वीडियोज़ बना के रखे हैं, जो चैनल के कैटेगरी है टेक रिलेटेड, तो वहाँ पे आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे कैसे सामान बेचना है उसका डेडिकेटेड वीडियो मिल जाएगा। बट आप, मैं आपको मोटी मोटी दो तीन बात बताऊंगा। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे सामान बेचने के लिए आपको सबसे पहले जीएसटी लेना जरूरी है, जो जीएसटी आपको लगभग लगभग छः सात आठ सौ रुपये खर्च करने से मिल जाएगा, ठीक है। वो कहाँ पे मिलेगा, वो आप जो भी मान के चलो फ्लिपकार्ट आप खोल रहे हो, फ्लिपकार्ट जब भी आप ओपन करेंगे वहाँ पे आप मेनू ऑप्शन पे जाएंगे। मेनू ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पे आपको नीचे सबसे पहले ना सेल ऑन फ्लिपकार्ट दिखेगा, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक फॉर्म टाइप का रहेगा, वो फॉर्म पूरा फिल कर देंगे, वहाँ पे जीएसटी नंबर मांगेगा। तो ये जीएसटी नंबर जब आप एंटर करने जाएंगे आपके पास है ही नहीं तो क्या डालेंगे, तो उसके लिए आप एक ऑप्शन दिया हुआ है, ये ऑप्शन पे क्लिक करके वहाँ पे कुछ वेबसाइट आएगा, वो वेबसाइट से आप आपका जीएसटी बनवा सकते हो। एक बार जीएसटी बन जाएगा उसके बाद आप कैटलॉग अपलोड करना, जो भी आप प्रोडक्ट खरीद के लाते हो, मतलब मान के चलो आपके पास बीस हज़ार बजट है, बीस हज़ार बजट में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में किस तरीके से प्रोडक्ट बिक रहा है वो आप पहले ही सर्च कर लेना आपके बिजनेस से रिलेटेड। अब अगर आप कॉस्मेटिक का बिजनेस खोल रहे हो, कॉस्मेटिक कौन से कौन से प्रोडक्ट फ्लिपकार्ट में सेल हो रहा है, कितने में सेल हो रहा है, और आप जो सामान जहाँ पे चेक करके आए हो वहाँ पे कितने में बिक रहा है, तो आपका कितना मार्जिन बन रहा है, उस हिसाब से जो मतलब आपका प्रॉफिटेबल प्रोडक्ट होगा वो सारे ज़्यादा करके लाना, लाके आप वो ऑनलाइन सेल कर सकते हो, ठीक है। तो ये आइडिया रहा जो मेरे भाई बहन कॉस्मेटिक का बिजनेस करना चाहते हैं बट उनके पास पूंजी कम है और शॉप वगैरह लेने का बहुत झंझट है, तो आप लोगों के लिए ये आइडिया काफ़ी कारगर होने वाला है, मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ गाइस, ठीक है। तो ये सारे मोटे मोटे बातें मैंने अभी तक आपको वीडियोस में बताया गाइस, क्योंकि 2023 है और आज के डेट में ना बिजनेस करना उतना आसान नहीं है। ये सारे तो मोटे मोटे बातें मैंने आपको बताया गाइस। उसके अलावा कॉस्मेटिक बिजनेस कैसे खोलना है उसके लिए ये वीडियो आप चेक कर लेना, इसमें मैंने डिटेल्स में काफी सारे बातें बता के रखे हैं, ठीक है। जो बातें मैंने ऑलरेडी एक बार बता दी है उसको मैं रिपीट नहीं करना चाहता हूँ। तो होप करता हूँ आज के ये वीडियो आपके लिए नॉलेजेबल रहा होगा। अगर थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलेंगे आपसे कल या परसों नए वीडियो में। Till then tata bye bye, take care.